सभी को नमस्कार। आज 15 मार्च और 15 मार्च का बिहार न्यूज़ में जो भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स आया उसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ पीटीएन मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो पहला खबर आज है कि सभी जिलों में मेडिकल कॉलेज अस्पताल पर विचार। ये बिहार के स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव जी का कहना है और ये जो है इनका एक विधान परिषद में सवाल जवाब में ये आंसर आया है। तो आप इसको ना मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको लिख सकते हैं। इनका कहना है कि अभी राज्य के तेईस जिलों में चौबीस मेडिकल कॉलेज है और नौ जो है ना उसमें संचालित है और पंद्रह का निर्माण हो रहा है। ये कहीं ना कहीं बिहार सरकार का प्रयास हो गया। पीटी में अगर पूछ फिर मेंस में पूछा तो ये ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद जो है इन्होंने एक और जो एक विधान परिषद में एक सदस्य हैं दिलीप सिंह ने एक क्वेश्चन पूछा था कि औरंगाबाद में आबादी पच्चीस लाख है, वहाँ कोई बड़ा कॉलेज मेडिकल कॉलेज नहीं है, इसलिए जो भी लोग अगर हादसा होता है, एक्सीडेंट होता है तो वो लोग इलाज के लिए जो है ना सुविधा वहाँ नहीं है, तो कम से कम वहाँ एक ट्रामा सेंटर खोला जाए ताकि जो है लोगों को सुविधा हो। तो ये उनका कहना था। बाकी एक जो स्वास्थ्य मंत्री का एक कहना ये है कि राज्य में अस्पताल खोलने के लिए जो कुछ ज़मीन चाहिए तो ज़मीन की कमी है, तो ज़मीन की कमी को दूर करने के लिए एक विशेष कमेटी का क्या किया जाएगा, गठन किया जाएगा। अगर क्वेश्चन चूंकि इस बार सिक्सटी सेवन मैथ्स में क्वेश्चन पूछा था कि स्वास्थ्य क्षेत्र में बिहार में क्या समस्या है, तो इसका मतलब यह है कि एक तो बिहार सरकार प्रयास कर रहे लेकिन ज़मीन नहीं मिल रहा है। तो अगर हेल्थ सेक्टर में अगर कोई, अगर इंडिया बिहार में अगर कोई प्रॉब्लम है तो पहला देख तो लैंड की कमी है, ज़मीन की कमी है, दूसरा फंड की कमी है, तो ये सब आप कमियां दिखा सकते हैं मेंस में नेगेटिव पॉइंट में। दूसरा एक चीज़ और यहाँ पे इनका कहना है तेजस्वी यादव जी का कि दरभंगा मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में सुपर स्पेशलिटी भवन के निर्माण का लगभग कार्य जो है ना हो चुका है और ये वहाँ पे जारी है। तो जब ये भी कहीं ना कहीं बिहार सरकार का प्रयास है कि दरभंगा मेडिकल कॉलेज और बेहतर किया जा रहा है, जैसे कोविड के नाइन्टी पर जब देखा गया कि वहाँ पे स्थिति काफ़ी ख़राब थी तो इसमें सुधार किया जा रहा है। तो अब मोटा मोटी आपके लिए मेंस में ये क्वेश्चन बन जाएगा कि अगर आप ये पूछे कि बिहार सरकार के द्वारा हेल्थ सेक्टर में क्या प्रयास किए जा रहे हैं, पहली बात तो सभी सभी जिलों में मेडिकल कॉलेज खोला जा रहा है, ये बात लिख सकते हैं। दरभंगा मेडिकल कॉलेज को और बेहतर किया जा रहा है, पटना मेडिकल कॉलेज को और बेहतर किया जा रहा है। उसके बाद जो है डॉक्टरों की नियुक्ति की जा रही है और अभी एक फार्मा रेगुलेशन एक्ट भी बिहार ने लागू कर दिया। तो ये सब बिहार सरकार के प्रयास हैं स्वास्थ्य के क्षेत्र में। हाँ, अगर कुछ कमियां दिखाना, वही ज़मीन की कमी है, फंड की कमी है, ह्यूमन रिसोर्स की कमी है, नर्स की कमी है, तो कमी तो बहुत सारा दिखा सकते हैं, लेकिन आपके पास लिखने का कंटेंट तो कम से कम होना चाहिए। मेंस में ऐसा कौन पूछ देगा, तो आप इसको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू सौ वर्ड में शॉर्ट आंसर में लिख के रखिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, मैं जीएसटी कवर उस दिन में लास्ट दिन भी किया था तो आप ज़्यादा मैं कवर नहीं करूँगा, सिंपल उसमें लिख लीजिए आप परसों जो लिखे थे जीएसटी में जो बता बता रहा था, जीएसटी में मिली सात करोड़ की गड़बड़ी, मतलब कि अभी भी लोग जो है ना कहीं ना कहीं जो टैक्स में गड़बड़ी में भुगतान कर रहे हैं। और ये पटना में बैठक हुआ उसमें बात निकल के सामने आया है, लोग सब कर ये रहे हैं ना कि जो फर्जी बिल जो बना देते हैं। यहाँ पे मार्च लोग सब फर्जी बिल काट लेते हैं मार्च के अंतिम महीने में, तो काफ़ी दिक्कत हो जाता है, ठीक ना। तो ये आप थोड़ा सा इसको मेंस के पॉइंट ऑफ लिख दीजिए। इसके खामी अगर पूछे जीएसटी में क्या कमियाँ हैं, खामियाँ हैं, तो फर्जी बिल की समस्या आ रही है। अभी हम सुधार क्या करना चाहिए, जो सॉफ्टवेयर सिस्टम उसको थोड़ा सा मजबूत करना चाहिए, नेटवर्क अच्छा करना चाहिए, निगरानी करना चाहिए, छापेमारी करना चाहिए, तभी जो है चीज़ों को ठीक किया जा सकता है। बाकी जो है अगला एक, हाँ ये जो मैं लगातार कवर कर रहा हूँ, अभी आपको पता है कि जो राष्ट्रीय बाल भवन और नई दिल्ली के द्वारा फिर राष्ट्रीय बाल भवन और बिहार बाल भवन जो किलकारी है पटना द्वारा जो है ना तीन दिवसीय अट्ठाईसवां जो है ना पर्यावरणविद सम्मेलन मंगलवार को खत्म हो गया। इस दिन क्या हुआ, पेंटिंग का कॉम्पिटिशन किया गया था। तो इसमें क्या हुआ कि कुछ बच्चों ने भाग लिया, तो अलग अलग प्रतियोगिता, इसमें क्या हुआ समापन के दिन प्रतियोगिता में जो है ना कुछ कुछ अवार्ड मिला है। तो आपको सिंपल ध्यान रखना, केस स्टडी में जो है ना पहला पुरस्कार जो है ना बाल भवन अमरोली गुजरात को मिला है। दूसरा पुरस्कार जो है ना उन्नयन बाल केंद्र मेजा रोड प्रयागराज उत्तर प्रदेश को मिला है। तीसरा पुरस्कार एच के भट्ट मथुरा को मिला है। ये किसमें मिला, केस स्टडी के क्षेत्र में। फिर नाटक प्रस्तुति में जो है ना प्रथम पुरस्कार बिहार बाल भवन भागलपुर को, दूसरा पुरस्कार बिहार बाल भवन पूर्णिया को और तीसरा पुरस्कार बाल भवन कर्नाटक को मिला। चित्रकला में पहला पुरस्कार स्टेट जो है जवाहरलाल भवन को मिला है। दूसरा पुरस्कार जो चाचा बाल भवन आंध्र प्रदेश को और तीसरा जो है ना कन्हैया लाल पुंज बाल भवन सीतामढ़ी को दिया गया। तो ये पूछ सकता है कि किस किस क्षेत्र में किसको किसको पुरस्कार मिला, तो आप इसको अध्ययन पीटी, इस ओनली पीटी के लिए, और इसमें किसी में नहीं पूछेगा। बाकी हाँ ये जो है ना बहुत बड़ा खबर हो गया मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप न्यूज़पेपर पढ़े होंगे आज का तो उसमें है कि माइक तोड़ने के आरोप में भाजपा विधायक निलंबित। अब ये जो है ना कि आपको पता है कि हमारे देश में जो संसद है और जो विधानमंडल है वो लोकतंत्र का मंदिर कहा जाता है, जहाँ पे जो चुन के वहाँ जाते हैं जनता की इच्छाओं को वहाँ पे वो प्रतिनिधि करते हैं और उनका काम है कि विधायी कार्य करना या देश के जनता के लिए काम करना। लेकिन वहाँ पे जो है ना शोरगुल या माइक तोड़ना, एक दूसरे पर मतलब कि कुर्सियाँ फेंकना, कुर्सियाँ तोड़ना, ये सब आम घटना हमारे देश के पार्लियामेंट में और हमारे राज्य के विधानमंडल में अभी आम बात हो गया। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछना तय है। यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है, BPSC भी अगर इस पर पूछ देगा कि विधान परिषद को लेकर पूछेगा तो मैं इसका आज मोरल आंसर डिस्कस करूंगा वीडियो के लास्ट में। तो अभी आप सिंपल ये घटना के बारे ध्यान रखें कि जो है माइक तोड़ने के आरोप में ना भाजपा विधायक को क्या कर दिया गया, निलंबित कर दिया गया है। तो ये कहीं ना कहीं जो है ना इनका जो है ना आरोप वही है कि लगातार पूरक प्रश्न पूछ रहे थे विधायक, फिर अवसर नहीं देने का आरोप लगाया, ठीक ना, माइक तोड़ने पर आसन का अपमान किया गया, एक पक्षीय नहीं होनी चाहिए कार्रवाई, मतलब कि यहाँ पे वही सत्ता पक्ष विपक्ष में आपस में बातचीत हो रहा है। तो आप यहाँ पे देखिए, ये घटनाक्रम आपके लिए क्या है कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि क्या था मामला, यहाँ था देख लीजिए थोड़ा सा। सुबह कार्रवाई शुरू होते ही पातेपुर के विधायक लखेंद्र व माले विधायक सत्यदेव राम के बीच तीखे संवाद से सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच भारी तनातनी पैदा हो गई। दरअसल लखेंद्र ने आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका से जुड़ा सवाल पूछा था। मंत्री मदन सहनी ने जवाब दिया कि केंद्र से राशि दिलवा दीजिए, मानदेय बढ़ा मतलब कि आंगनबाड़ी की जो सेविका है वो लोग ना अपनी सैलरी बढ़ाने के लिए बिहार सरकार से डिमांड कर कर रही है, वहाँ के जो भी आंगनबाड़ी केंद्र में जो सेविका और सहायिका हैं। तो मदन सहनी जो है उनका मंत्री का कहना है कि केंद्र से राशि दिलवा दीजिए, हम इनका मानदेय बढ़ा देंगे, ऐसा यहाँ पे बात हो रहा है। लखेंद्र और पूरक और पूरक पूछना चाहते थे, लेकिन सभाध्यक्ष ने सत्येंद्र राम को बात रखने की परमिशन दे दी। इस पर जो लखेंद्र भड़क गए, उन्होंने माइक जो है ना तोड़ दिया। तो ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं जो व्यवहार जो है ना, देखो ना सब सब व्यवहार करना, कहीं ना कहीं वो सब व्यवहार दोनों तो सत्ता पक्ष विपक्ष दोनों पक्ष से होता है। फन में देखिए कल भी हुआ था राहुल गांधी के बयान को लेकर जो उन्होंने इंग्लैंड में बोला था, वहाँ भी पूरा हो हंगामा हुआ। तो आप इसको नज़र रखिए, जब भी कभी मेंस लिखिए, जब कभी ऐसे का आंसर तो आप ऐसे चीज़ों को जवाब वहाँ पे दे सकते हैं। ठीक है, अब इसका मैं एक क्वेश्चन बना दिया, यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हैं। पिछले कुछ वर्षों से न केवल संसद की कार्रवाई बल्कि विधानमंडल की कार्रवाई में शोरगुल बढ़ता जा रहा है। यह घटना लोकतंत्र के सही नहीं है। इसके परिणाम और उपाय की चर्चा करें। इसका मैं हालांकि एक डिस्कस करूंगा इस वीडियो के लास्ट में, थोड़ा सा वेट कीजिएगा। नेक्स्ट जो है अगला घटना, हाँ ये आपको पता है कि बैगलेस दिवस बिहार में हर एक संडे को स्कूल में होता है। तो इसमें एक अभी सर्वे हुआ है, उसमें ये कहा गया कि बच्चे इसमें काफ़ी खुश हैं। नब्बे फीसद बच्चे जो है ना एकदम पूरा दिन भर एकदम फ्रेश रहते हैं। और इसमें जो आपको जानने लायक चीज़ क्या है कि ये जो है ना ग्यारह नवंबर 2022 से जो है ना शिक्षा विभाग ने राज्य भर के स्कूलों में बैगलेस दिवस जो है ना लाया था। सप्ताह में एक हर दिन जो है ना शनिवार को बच्चों को बिना बैग का आना होता है। इसमें क्या होता है ना कि बारह महीनों में अलग अलग एक्टिविटी कराया जाता है। जैसे कि यहाँ देखिए लिखा हुआ है महीने के अनुसार जो है ना कुछ कुछ गतिविधियाँ, जैसे कि अप्रैल में क्या मैं हूँ निर्माण करता, मई में मैं हूँ प्रबंधन करता, मैं हूँ कलाकार, मतलब कि बच्चे को इस तरह की एक्टिविटी कराई जाती है। तो यहाँ पे कुछ कुछ बच्चों में बदलाव आया। तो वैसे पीटी के पर्पज से आप इसको ध्यान रखें, ज़्यादा इसमें आपके नहीं पूछेगा। नेक्स्ट चलते हैं। फिर ये कहाँ, ये जो ना बिहार में लागू हुआ फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन एक्ट। देखिए एक फार्मासिस्ट होते हैं जो कि मेनली जो डॉक्टर दवाई देते हैं उसका अकॉर्डिंग काम करते हैं। अब इनको ये एक्ट लागू होने सिंपल ये हुआ जो फार्मासि फार्मासिस्ट का जो कोर्स करते हैं अब वो भी जो है ना अपना आ, कुछ दवाई लिख पाएंगे, वो भी कुछ जो है ना कुछ अपना उसके बदले कुछ फीस उस ले पाएंगे, तो ऐसा वो कर सकते हैं। यहाँ लिखा है मरीजों को दवा बताने की फीस ले सकेंगे फार्मासिस्ट। तो यहाँ पे जो है ना ये सिंपल पीटी के पर्पज से पूछेगा कि देश के अन्य देश के अन्य राज्यों की तरह बिहार में भी फार्मेसी प्रैक्टिस एक्ट लागू हो गया, स्वास्थ्य विभाग ने इसे जो लागू कर दिया है, ठीक है ना। अब इसमें सिंपल देखिए क्या होगा, ये इसको लागू करने वाला बिहार जो है ना चौथा राज्य बना है, बस इतना आप ध्यान रखिए पीटी के लिए जो है ना इंपॉर्टेंट। बाकी यहाँ देखिए इससे क्या लाभ होगा कि फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन में फार्मासिस्ट इस सब का कोर्स अलग होता है। एक तो होता है एमबीबीएस डॉक्टर, ये सब इन लोग का अलग कोर्स होता है, फार्मासिस्ट वाले का अलग कोर्स होता है, ठीक ना। तो ये अब नया पद आएगा, इसमें जो इन लोग अपना जो भी रोगी कुछ बताएंगे, कुछ अगर दवाई लिखेंगे तो उसका अपना ये अलग से पैसा ले पाएंगे। इस सब को ध्यान, मतलब पीटी के पर्पज से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाकी अलग से इसमें। हाँ, अगर नहीं पूछेगा कि बिहार सरकार क्या प्रयास कर रही है स्वास्थ्य के क्षेत्र में, तो आप इसको जो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो और यहाँ जो ना एक जो थे फार्मासिस्ट, एक सुप्रीम कोर्ट तक इस मामला को लेके गए थे, सुप्रीम कोर्ट के आदेश से चीज़ें यहाँ पे लागू हो किया जा रहा है। बाकी जो है, हाँ ये जो है ना, ये मैं बताना चाहूँगा, बिहार राज्य महिला आयोग का गठन जल्द होगा, ये जो है ना मंत्री मदन सहनी है, उनका कहना है। अब देखिए ये जो है ना न्यूज़ में क्यों बता रहा हूँ, ये जो है ना जो बिहार राज्य महिला आयोग जो का जो गठन जो है ना, इसको लास्ट बार चौबीस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को किया गया था, अधिसूचना जारी करके आयोग का गठन किया गया था। इसमें जो है ना इसका कार्यकाल तेईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को ही खत्म हो गया है राज्य महिला आयोग का। तो अब देखिए ये तेईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को इसका कार्यकाल खत्म हो गया, लेकिन अगर आप अड़सठ का जो पीटी जितना हुआ है, अगर जितना भी मार्केट में मैगजीन देखिएगा, सब में जो है ना राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष का नाम दलमणि मिश्रा लिखा हुआ था, जबकि बिल्कुल ही गलत था। अगर BPSC in the case question ये पूछता अड़सठ में अगर पूछ दिया कि पूछ देता कि अभी वर्तमान में बिहार राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है, तो सब किताब में दलमणि मिश्रा लिखा हुआ था। जबकि देखिए ये जो इनका जो कार्यकाल जो है तेईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को ही क्या हो गया है, समाप्त हो गया है, मतलब ये एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो ये लेकिन सब मैगजीन में देखिएगा दलमणि मिश्रा अभी भी लिखा हुआ है, क्योंकि उस समय वो अध्यक्ष थी, ठीक ना। तो ये चीज़ है। तो कहने का मतलब ये है कि आपको न्यूज़पेपर इसलिए पढ़ना चाहिए कि जो है आ, आ, कुछ चीज़ें आपको गलत कौन सा कौन सा सही है ये आपको जानना चाहिए। और बाकी इसी और ध्यान रखिए कि जो राज्य महिला आयोग होता है उसमें एक अध्यक्ष होता है और सात जो है ना गैर सरकारी सदस्य का मनोनयन होता है, और ये जल्द ही होगा, अभी नहीं हुआ इनका जो मंत्री जी का, समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी का ये कहना है। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, ये तीस कंपनियों में पकड़ी गई सात करोड़ की जीएसटी, वही आप बता दिया, मतलब ये मेंस के लिए लिख लीजिए कि जो है कहीं ना कहीं आ, मामला आते रहता है जीएसटी को लेके, इसको देख लीजिएगा। हाँ, ये जो है पीटी के लिए पूछ लीजिए, मिसाल पहली बार विश्वविद्यालय की सीनेट बैठक में शामिल हुए कुलाधिपति, राज्य के कुलाधिपति राज्यपाल होते हैं। अभी यहाँ जो है ना जो बिहार के राज्यपाल हैं, पहली बार जो है ना क्या कहते हैं एक सीनेट का बैठक हुआ है, वहाँ पे इन्होंने जो है ना भाग लिया है।
और जो भाग लिए हैं कहाँ पे, ये जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा में ये उस बैठक में भाग लिया, बस इतना ध्यान रखें। और एक क्वेश्चन अगर कभी पूछ जाए कि बिहार में जो भी विश्वविद्यालय वहाँ पर ना जो भी सेशन है वो काफ़ी पीछे चल रहा है, तो पीछे के क्या कारण है, अब इसमें कहीं ना कहीं सुधार आएगा। और खुद राज्यपाल जी का कहना है कि हम जो है ना अब इस चीज़ को काफ़ी सुधार करेंगे, तो ये था ध्यान, पीटी का ध्यान रखिएगा, पहली बार बैठक में भाग लिया। बाकी पीटी मेंस में दोनों क्वेश्चन ये राज्य के पंद्रह जिलों में मेडिकल कॉलेज खुलेंगे, आपको बता ही दिया ये, ठीक ना। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, ये जो ऐप से स्मार्ट मीटर नहीं हो रहा रिचार्ज, पंद्रह बारह लाख लोग परेशान। अगर ना बिजली क्षेत्र में बिहार में क्या समस्या है, क्योंकि सब जगह मीटर लगाने की बात बिहार में चल, लेकिन वही सर्वर जो उसका जो ऑनलाइन जो पेमेंट का सिस्टम है ना, उसमें खराबी होने की वजह से जो लोग जो है भुगतान नहीं कर पाते, कहीं ना कहीं ये जो एक निगेटिव बात है, तो इसको थोड़ा देख लीजिएगा। एक और इसमें सुविधा ऐप, जो बिजली कंपनी के अधिकारी सुविधा ऐप पर रिचार्ज करने की बात कह रहे हैं, तो ये पूछिएगा पूछेगा कि सुविधा ऐप का संबंध किससे है, तो बिजली रिचार्ज करने से संबंध है, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो है, हम्म, एक और है, देखिए होलिका दहन के कारण 120 जगह पर सड़कें क्या होगा, क्षतिपूर्ण हो गया, क्षतिग्रस्त हो गया। क्षतिग्रस्त होने का मतलब सिंपल यहाँ ये है कि देखिए हम लोग, हम लोग को अधिकार दिया गया, ठीक है, अब कर्तव्य की बात आती है, तो अब देखिए होलिका दहन का हम सड़कों पर तो होलिका दहन कर लिए, लेकिन वही है कि सड़क का हालत ख़राब हो गया। तो वही यहाँ पे अगर क्वेश्चन कभी ये पूछ दे कि नागरिकों को अधिकार के साथ साथ मूल कर्तव्य का भी ध्यान रखना चाहिए, तो ये सब चीज़ आप यहाँ ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो है, हाँ, वासहीन परिवारों को प्राथमिकता के आधार पर दी जाएगी जमीन, मतलब कि बिहार में जिन लोगों को घर रहने के लिए घर नहीं है, तो सरकार ये कोशिश कर रही है कि उनको जो है ना जल्दी ही ज़मीन मिल जाए। तो यहाँ पे एक लिखा हुआ है, राज्य सरकार सूबे में वासहीन परिवारों को सर्वे करी जिनके पास नहीं है घर रहने का। ये बात किसने कहा है? राजस्व और भू राजस्व मंत्री जो है ना आलोक मेहता ने विधानसभा में घोषणा की है। कहा गया है कि एक अभियान है, अभियान बसेरा। कौन पूछेगा कि अभियान बसेरा का संबंध किससे, पीटी में, ये आपका ना जो भूमि जो जिनके पास रहने का घर नहीं उनके लिए, ठीक ना। तो अभियान बसेरा के तहत सरकार वासहीन परिवारों को जमीन उपलब्ध कराएगी। इसके लिए जो सर्वे की कार्रवाई किया जा रहा है, तो जैसे ही होगा तो इसमें मतलब मेनली सरकार का ये है कि जिनके पास घर नहीं उनको अपने ज़मीन दो और ताकि जो अपना वो घर बना सके। तो कहीं ना कहीं इसमें आपको जो ए, क्या लिखना है कि एक जो क्वेश्चन होता है कि भाई आ, सब सभी के लिए आवास, तो सभी के लिए आवास की दिशा में एक बड़ा प्रयास सरकार का जो ना है। और यहाँ पे क्या कहा भी गया है कि जिले के आ, सभी जितना भी जिला दो हज़ार चौबीस तक सभी का ना भू भूमि सर्वेक्षण कर लिया जाएगा। और इससे ये होगा कि सर्वे करने से जो किसका कहाँ ज़मीन कैसे क्या है, कितना खाली ज़मीन सरकार को पता चल जाएगा, ये देख देख लीजिएगा। हाँ, अगला जो क्वेश्चन ये है कि पीटी मैन सब में पूछता है कि दुनिया के सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में बिहार के सात शहर हैं, बिहार के सात शहर हैं। यहाँ देखिए रैंक दिया गया यहाँ पे।
देखिए दिल्ली चौथे स्थान पे, दरभंगा छठे स्थान, मतलब पहले बिहार में पहला दरभंगा, फिर देखिए पटना दसवें पे है, फिर देखिए छपरा है, फिर आपका जो है ना नेक्स्ट मुजफ्फरपुर है बीसवें रैंक पे, फिर आपका गया छब्बीस पे है। मतलब कि आप ये देख सकते हैं रैंकिंग के तहत जो है ना यहाँ पे दुनिया के शीर्ष पचास प्रदूषणों में दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद समेत भारत के उनतीस शहर शामिल हैं पचास में से, ठीक ना। तो ये कहीं ना कहीं जो है ना वायु प्रदूषण का मामला काफ़ी जो है ना खतरनाक होता जा रहा है। ये पीटी के पर्पज़ से और मेंस के पर्पज़ से सब पूछ सकता है। आप इसको थोड़ा ना एक बार देख लीजिए। अब यहाँ पे जो ये तो ठीक है कि पीटी में पूछेगा कौन सा कितना रैंक पर है, लेकिन यहाँ पे जो है ना, हाँ एक और देखिए कुछ को देख लीजिए कि दुनिया का सबसे जो पाकिस्तान का लाहौर दुनिया का पहला सबसे प्रदूषित शहर है, दूसरा चीन का होतान शहर है, इसके बाद राजस्थान का जो है ना भिवाड़ी आता है, दिल्ली चौथे स्थान पर है। और बिहार में जो है ना आ, कौन सा है, बिहार में पहला है मतलब कि दरभंगा, ओवरऑल में छठा है दरभंगा, इतना आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। और इस बार जो है ना दिल्ली और नई दिल्ली को अलग अलग जगह दिया गया, नई दिल्ली को और पुरानी दिल्ली को जगह अलग अलग इस बार रैंकिंग में किया गया है, ठीक ना। चलिए इसको अब इसमें देखिए क्वेश्चन क्या पूछेगा मेंस में, बिहार और भारत और बिहार में वातावरणीय प्रदूषण किस प्रकार मानव स्वास्थ्य को प्रभावित कर रहा है, आधुनिक तकनीक के द्वारा किस प्रकार इसको कम किया जा सकता है, ये क्वेश्चन मेंस में बीपीएससी पूछ चुका है ऑलरेडी। दूसरा क्वेश्चन क्या है, बिहार के लिए प्रदूषण गंभीर खतरा बन गया है, इसके कारणों की पहचान करें एवं इंगित कीजिए कि शासन द्वारा वो कौन से कदम उठाए जाने चाहिए एवं जनता द्वारा कौन से स्वैच्छिक कदम उठाए जाने चाहिए। तो ये सोचिएगा इस प्रश्न को, इसका मैं कल जो है डिस्कस करूंगा मॉडल आंसर के साथ। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ ये जो है ना अभी आ, सिंपल ये ध्यान रखिए, पीटी में पूछेगा अभी आ, जो है ना G twenty university connect ageing young mind lecture series जो है ना पटना विश्वविद्यालय में हुआ है। बस ये पीटी के पर्पस आप इसको याद रखिएगा। फिर से बोल देता हूँ जी ट्वेंटी, चूँकि जी ट्वेंटी का इंडिया में इस बार मीटिंग हो रहा है हर एक शहर में, तो इसमें जो G twenty university connect ageing and mind lecture series कहाँ हुआ है, पटना विश्वविद्यालय में किया गया है, बस ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ ये बाकी जलवायु परिवर्तन का क्या प्रभाव बिहार पे पड़ रहा है, इसको अगर आपको लिखना हो तो वही कि जलवायु परिवर्तन से लड़ने वाली लीची की नई प्रजाति लगाएं, मतलब कहीं ना कहीं ये खुद जो है ना राष्ट्रीय लीची जो है अनुसंधान केंद्र के निदेशक डॉक्टर विकास दास ने ये बात कह रही है। मतलब इसका मतलब ये है कि जो कीड़े पहले समान थे अब वही अधिक खतरनाक हो गए हैं, ठीक है ना। शाही लीची पर हम निर्भर हैं, उत्पादन बढ़ाने और बाजार में हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए नई प्रजाति के बगान भी लगाने होंगे। मतलब जलवायु परिवर्तन, मतलब इसका मतलब कि जलवायु परिवर्तन का प्रभाव हमारे लीची पर भी पड़ रहा है। आप इस जो है मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बातें को लिख सकते हैं। बाकी एक पीटी के लिए एक और क्वेश्चन हो गया कि आईएनए दिल्ली हाट में जो है ना बिहार उत्सव मनाया जाएगा कि सोलह मार्च से, पीटी में पूछेगा, ध्यान रखिएगा। बिहार स्थापना दिवस के अवसर पर पंद्रह दिवसीय उत्सव का आयोजन सोलह से लेकर इकतीस मार्च तक आईएनए दिल्ली हाट में किया जाएगा। हर हर वर्ष उद्योग विभाग बिहार द्वारा ये जो आयोजित कहाँ किया जाएगा, दिल्ली में किया जाएगा, बस स्टॉल लगाया जाएगा वहाँ। बाकी देखिए जो भी हैंडीक्राफ्ट, जो हैंडलूम है या खादी है, सबका प्रदर्शन लगाया जाएगा ताकि जो है ना लोगों को वहाँ के कला के बारे में, वहाँ के जो है ना कपड़े के बारे में पता चल सके। इसको देख लीजिएगा। बाकी पीटीए पूछेगा और कुछ नहीं। बाकी हाँ ये बता ही दिया कि सदन में अशोभनीय, अभी जो कल जो मैं जो बताया कि जो जिस तरह से माइक तोड़ा गया एक भाजपा विधायक के द्वारा, तो वहीं पे यहाँ लिखा है सदन में अशोभनीय। इसको मैं पढ़ के सुनाता हूँ। मंगलवार को जिस समय देश की संसद में सत्तारूढ़ गठबंधन के सदस्य कांग्रेस नेता राहुल गांधी द्वारा लंदन में दिए गए एक बयान के लिए उनसे माफी मांग करते हुए और विपक्षी सदस्य अडानी समूह के मामले में ज्वाइंट पार्लियामेंट कमेटी की मांग के साथ सदन की कार्रवाई बाधित कर रहे थे, उसी समय बिहार विधानसभा में विपक्षी भारतीय जनता पार्टी और राजद के विधायक सत्तारूढ़ महागठबंधन के सदस्यों के बीच शाब्दिक घमासान हुआ था। विधानसभा में गाली गलौज और माइक तोड़ने जैसी अशोभनीय घटनाओं के आरोप लगे। बाद में माइक तोड़ने के आरोपी भाजपा विधायक को दो दिन के लिए निलंबित कर दिया गया है। बहरहाल विधायी सदनों में जोर इस तरह का विरोध ना तो अप्रत्याशित है ना ही असांविधानिक, मगर इसकी एक सीमा होनी चाहिए। भाई वाद विवाद तो होता है, लेकिन अब माइक तोड़ दिया क्या मतलब हुआ, किसी को गाली देना ये भी गलत बात है, ठीक ना। तो कहीं ना कहीं संसदीय और लोकतंत्र की मर्यादा का ये हनन है। तो आप ये अपने मेंस का आंसर में लिखेंगे, हमारी संसदीय प्रणाली में असहमति और विरोध जताने के लिए कई संस्थाएं परंपराएं हैं जिनके जरिए विपक्ष और असहमत सदस्य पूरे सदन और पूरे देश के लोगों की अपनी बात पहुंचाता है। इससे सरकार पर भी दबाव बनता है। लेकिन ऐसा लगता है कि हमारे माननीय जनता में माननीय में जनता की छवि को लेकर बहुत सजग नहीं है, मतलब ये कुछ भी वहाँ जाके बोल दे रहे हैं। बिहार विधानसभा में हुई मंगलवार की घटना कोई पहली या इकलौते सूबे की बात नहीं, बल्कि ये लगभग हर एक विधानसभा का है, चाहे यूपी लीजिए, चाहे राजस्थान लीजिए या साउथ के कोई कोई राज्य लीजिए, सब में ये घटनाएं अभी आम हो गया। तो कहीं ना कहीं ये जो है ना लोकतंत्र के लिए सही नहीं है, ऐसे दृश्य जो है ना बिल्कुल ही सही नहीं है। तो आप जो है ना इसका मतलब ये, ये जो जितना भी चीज़ है यहाँ पे आप ये सब मैथ्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है काफ़ी जो है ना इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। तो अब यहाँ पे जो है अब इसमें जो है एक चीज़ ये ध्यान रखिए, सुप्रीम कोर्ट ऐसी घटनाओं से भी उनका मामला जब होगा तो सुप्रीम कोर्ट खुद कहा था, इन्हीं वजहों से कई बार सुप्रीम कोर्ट को सदन के भीतर की कार्रवाई का वीडियो रिकॉर्डिंग कराने तक के आदेश देने पड़े। यह अपने आप में हमारी मान्यताओं के क्रियाकलाप पर बेहद कटु टिप्पणी है। जब भी कभी आप मेंस में आंसर लिखा कि संसद और विधानमंडल के जो है ना कार्यवाही जो मतलब कि पूरी तरह शोरगुल से भरी पड़ी है, तो आप ये सुप्रीम कोर्ट का लाइन लिख सकते हैं कि अब देखिए न्यायपालिका को हस्तक्षेप करना पड़ रहा है विधायिका के क्षेत्र में, मतलब विधायिका को बोलना पड़ेगा आप ये ये करो, तो कितना गलत बात है हमारे लोकतंत्र के लिए। आगे देखिए यहाँ पे मगर दुर्योग से हमारा राजनीतिक वर्ग इसके बाद भी सुधरता नहीं दिख रहा है। लोकतंत्र में तीखी से तीखी आलोचना और बहस की पूरी गुंजाइश है, फिर हमारे माननीय और संसदीय आचरण पर क्यों उतरने लगे हैं? दरअसल अपने अपने आकाओं को <clears throat> रिझाने का उतावलपन उनसे ऐसा करवाता है। ऐसे में हर पार्टी के संसदीय दल के नेता को यह देखना चाहिए कि उनके साथी सदस्य सदन में क्या बोल रहे हैं क्या नहीं, या अपना गरिमा ना खोलें। बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तो कुछ अरसा पहले तक विधानसभा अध्यक्ष के आसन पर विराजमान हुआ करते थे। मतलब कि अभी जो वहाँ जो विपक्ष में है नेता जो विधानसभा में विजय कुमार सिन्हा जी, वो जो है पहले खुद लोकसभा विधानसभा के वो अध्यक्ष हुआ करते थे। सदन चलाने के मुश्किलों से वह बेहतर वाकिफ होंगे। कल तक भाजपा और जदयू साथ साथ थे। चूँकि विधायी सदनों की कार्रवाई अब बाकायदा प्रसारित होती है, तो ऐसे में उनमें उपस्थित हर एक सदस्य की गतिविधि आम नागरिकों की निगाह से गुजरती है। इसलिए विधानमंडल दलों के नेताओं को अपने साथी विधायकों को सदन की गरिमा के प्रतिकूल आचरण से रोकना होगा। विडंबना यह है कि इन दिनों सत्ता पक्ष भी आक्रमण होने लगा है, जबकि सदन को चलाने में महती भूमिका सरकार की होती है। संसदीय कार्य मंत्री का मूल दायित्व ही बेहतर क्या है, फ्लोर मैनेजमेंट है, ताकि सार्थक बहस के साथ अधिक से अधिक विधायी काम निपटाए जा सके। मगर इसकी कमी अब हर विधायी सदन में महसूस होने लगी है। हमारे सांसदों विधायकों को सुना सुनाने से पहले अब सुनने की आदत डालनी चाहिए। कहने की आवश्यकता नहीं है कि विधायकों के बेहतर ट्रेनिंग से हमारे विधायी सदन अराजक अखाड़ा बनने से बच सकेंगे, पार्टियां व सरकारें जगहशाही से बच पाएंगे। तो मतलब यहाँ कहीं ना कहीं ये है कि आपको ये सब चीज़ ना एग्जाम में, मेंस के एग्जाम में काफ़ी आपको यूज होने वाला है। तो आइए इसका मैं एक क्वेश्चन बना के लाया हूँ कि विधानमंडल की भूमिका को पहचान करते हुए बिहार में इसके कामकाज के परिणामों पर चर्चा कीजिए। साथ ही विधानमंडल के कामकाज में सुधार के कुछ जो है ना उपाय बताइए। तो इसका मैं लास्ट में मॉडल आंसर डिस्कस कर दूंगा इस क्वेश्चन का। बाकी पीटी के लिए क्वेश्चन है कि संगीता सिन्हा को महिला शक्ति शिरोमणि अवार्ड मिला है, ठीक ना, ये ध्यान रखें। सिंपल एकदम संगीता सिन्हा को महिला शक्ति शिरोमणि अवार्ड मिला है, ये पीटी के लिए आप याद रखिएगा। ये खगौल निवासी पटना की है बस। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, ये जो है ना कुछ अलग से मैं लिख रहा हूँ। इस बार पता है पद्मश्री जो एक कप, कपिल देव प्रसाद को जो मिला है, उनको क्यों मिला? वो मिला है बावन बूटी कला के लिए। अब ये बावन बूटी कला क्या है थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ, क्योंकि ये शॉर्ट में अगर पूछ जाए बावन बूटी कला क्या है तो मैं थोड़ा इसको बताता हूँ कि नालंदा जिला मुख्यालय बिहार शरीफ से तीन किलोमीटर पूर्व स्थित एक छोटा सा टोला है बसवन बीघा, जो आज चर्चे में चर्चा में इसलिए है कि 26 जनवरी के पहले गुमनामी की जिंदगी जी रहे बावन बूटी हस्तकला के बुनकर शिल्पकार कपिल देव प्रसाद अचानक चर्चा में आ गए। चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपति और देश के सर्वोच्च सम्मान पद्मश्री देने की घोषणा इनको की गई है, ठीक ना, उनमें इनका भी नाम था। अब यहाँ पे सिंपल सा ये देखिए कि जो है जो कपिल देव प्रसाद है, ये जिनको अभी जो पुरस्कार मिला है, ये जो है ना बावन बूटी कला से जो है ना जुड़े हुए हैं। तो अब इसमें क्वेश्चन ये अगर पूछ देगा कि आखिर ये बावन बूटी कला क्या है, कैसे है, तो इसको मैं पढ़ के सुनाता हूँ। जो पद्मश्री पुरस्कार के चयन होने वाले नालंदा के पहले शख्स बन गई है, ठीक है। लगभग सत्तर साल की उम्र में टेक्सटाइल के क्षेत्र में उन्हें पद्मश्री सम्मान देने की घोषणा की गई। कपिल देव प्रसाद करीब छः दशक से बुनकरी से जुड़े हुए हैं। उनके चाचा जो है ना इसी से जुड़े हुए थे। पंद्रह साल के थे जब, तभी से जो है ना ये काम वो आ, सीखते आ रहे हैं, ठीक ना। अब इनका ये है कि इनको जब फिर ये पुरस्कार मिला, इनका ये मानना है कि अब जो है ना बावन बूटी कला को जीआई टैग मिलना चाहिए, इनका ये कहना है। और इससे ये होगा कि हस्तकरघा उद्योग को बढ़ावा मिलेगा, रोजगार के भी अवसर क्या होंगे, खुलेंगे, इनका ऐसा कहना है, ठीक ना। उसके बाद जो है ना आगे देखिए यहाँ पे ये जो बावन बूटी कला है, तो बावन बूटी कला यहाँ लिखा हुआ है बिहार की वस्त्रशिल्प परंपरा में बावन बूटी का प्रमुख स्थान है। इसका केंद्र नालंदा जिले के बसवन बीघा गांव है। यहाँ निर्मित होने वाले वस्त्रों पर बौद्ध धर्म से जुड़े प्रतीकों यथा बोधि मंदिर, नालंदा विश्वविद्यालय स्तूप आदि का जो है ना आदि का जो है ना फिगर जो है ना इसमें बनाया जाता है। उसके बाद जो है ना यहाँ पे एक क्वेश्चन ये पूछेगा आखिर ये जो है ना बावन बूटी इसको कला क्यों कहा जाता है, तो बावन बूटी कला इसको इसलिए कहा जाता है, लिखा ना इसे बावन बूटी साड़ी इसलिए कहा क्योंकि पूरी साड़ी में एक जैसी बावन बूटी यानी मोटिफ होते हैं, ठीक ना। बावन बूटी के माध्यम से छः गज की साड़ी में बौद्ध धर्म की कलाकृतियों को कराया जाता है। साड़ी ही नहीं बल्कि और भी इसमें जैसे कि चादर हो गया, कुर्ता हो गया, ये और सभी कपड़े जो है ना बनते हैं। ये बावन बूटी कला अब पूछेगा तो आप इसको ध्यान में रखिएगा कि बावन बूटी कला क्या है और ये किस जिले में जो है ना, ये तो आपका नालंदा जिला और ये जो बता गांव का नाम भी मैं बता दिया और इनको क्या मिला है, पद्म जो है ना श्री का अवार्ड इस बार मिला है। चलिए पीटी अगर मेंस दोनों के लिए आपका ध्यान रखिएगा। बाकी पटना में हुआ first state drive invitation women cricket tournament में जो है ना, इस सिंपल ध्यान रखिए, पटना पिछले 11 मार्च से राजधानी पटना में महिला क्रिकेटरों के लिए first state drive invitation women cricket tournament का आयोजन किया गया। इसमें टीम गोदावरी की महिला क्रिकेटरों ने पहली बार इसको खिताब जीता है, इसको टीम गंगा को हरा के, बस ये ध्यान रखिएगा। ये जो टीम गोदावरी ने जीता है ये महिलाओं के लिए था, ठीक ना। इसमें सिंपल सा जो है ये है, इन इसमें ना चार टीमें इस प्रतियोगिता में बनाई गई थी। इन टीमों के नाम भारत की चार नदियों पर रखे गए थे। ये आप अगर जो कभी स्टेटमेंट बेस कोई क्वेश्चन पूछ देता आप इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक ना। चलिए बाकी जीता कौन है, गोदावरी, किसको, गंगा को हरा के। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, ये जो अगर कभी लिखना हो कि मैं बिहारी हूँ निबंध लिखना हो, या हमें बिहारी होने पर गर्व क्यों होना चाहिए, अगर ये ऐसा अगर निबंध लिखना हो, निगेटिव बात लिखना हो, आप देखिएगा कि बिहार में जो जिस तरह पेपर लीक का मामला हो रहा है, तो वही देश में राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार में सबसे अधिक प्रश्न पत्र परीक्षा केंद्र से लीक हो जा रहे हैं। बस ये आप ध्यान रखिएगा, इसको मतलब कि कभी मेंस में इसका जिक्र कर सकते हैं, ठीक ना। बाकी जो है वही कि बिहार में कड़ा कानून नहीं है, ठीक ना, जैसे कि राजस्थान में है, जैसे कि नकल गिरोह की संपत्ति जब्त करने दस लाख रुपए से दस करोड़ की जुर्माना, ये सब है, लेकिन बिहार में ऐसा अभी कोई कानून, कड़ा कानून नहीं है, और जगह तो कानून है। तो वही है, अगर क्वेश्चन अलग से भी पूछ दे अगर तो आप इसको ध्यान रखिएगा। बाकी हाँ, ये जो है ना मुख्यमंत्री जी का कहना है कि दरभंगा के शोभन बाईपास पर बनेगा दरभंगा एम्स, ठीक है ना, 150 एकड़ जमीन को चिन्हित किया गया है। तो कुछ विपक्षी दलों का कहना है कि जिस जगह को आपने दिया है मुख्यमंत्री जी, वो तो जल जमाव का क्षेत्र है, वो ज़मीन गड्ढे में है। तो मुख्यमंत्री ने कहा है कि एक बार आप चल के देख लीजिए, अगर वहाँ कुछ गड़बड़ है तो। अभी सिर्फ तत्काल ध्यान रखिएगा, दरभंगा के शोभन में ना एम्स दूसरा, बिहार का दूसरा एम्स बनने जा रहा है, ऐसा मुख्यमंत्री जी का कहना है। बाकी एक चीज़ ये देखिए, खबर आपके लिए इंपॉर्टेंट सिर्फ ये है कि ग्राम सभा योजनाओं में अनियमितता का आरोप। सिंपल इसको अगर कभी पूछता है कि पंचायती राज बिहार में कितना सफल, तो आप एक बात लिखिएगा। यहाँ देखिए मीटिंग हुआ है जो है ना पुनपुन प्रखंड के बारहवां पंचायत में, तो उस पंचायत का नाम छोड़िए जाने दीजिए। यहाँ पे जो है ना ग्रामीणों ने आरोप लगाया है कि जो भी पहले की योजना है सब अधूरी पड़ी है। उनका आरोप है कि जो पंचायत का एक तो बैठक भी सही ढंग से नहीं होता है, और जो विकास योजना में पैसा कहाँ आया पैसा कहाँ गया ये भी नहीं पता चल रहा है। तो ये बिहार के अलावा हर एक पंचायत की कहानी है। तो आप अगर कभी मेंस का एग्जाम आएगा तो आप इस बात को लिख सकते हैं। नेक्स्ट, बाकी प्रदूषण का तो मैं बता ही दिया कि दुनिया के टॉप 20 शहरों में बिहार के जो, जो पाँच है, देखिए पाकिस्तान का लाहौर, चीन का दूसरा हटान, भारत का भिंडम्बी, भारत का सॉरी दिल्ली, पाकिस्तान का पेशावर, फिर देखिए ये छठे नंबर भारत का बिहार का दरभंगा है, फिर देखिए यहाँ पे दसवें नंबर बिहार का पटना है। ये रैंकिंग याद रखिए, ठीक ना। फिर उसके बाद बिहार में जो है ना आपका ये भारत का सॉरी बिहार का जो है ना चौदह नंबर छपरा है। तो ये कम से कम टॉप का चार पाँच आप इसको वीडियो पर देख लीजिए। नेक्स्ट, हाँ सबसे अधिक अगर जो देखा इसको छोड़िए, जब बताऊंगा भारत का तो उसमें कवर कर लूँगा उसको, बाकी बिहार का भी देख लीजिए। हाँ बाकी ये पीटी के लिए पूछेगा कि जो आपका एसएसबी है अपने 59 स्थापना दिवस में जो है ना, इसमें पटना के सर्वश्रेष्ठ सीमांत, पटना को सबसे सीमांत और गया वाहिनी को सर्वश्रेष्ठ प्रचालन का पुरस्कार एसएसबी के द्वारा दिया गया है। ये पीटी में पूछेगा सिंपल कि यहाँ देख लीजिए, एसएसबी बल के कुल छह सीमांतों में पटना सीमांत को नारकोटिक्स की जब्तियां और नागरिक कल्याण हेतु क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य हेतु सर्वश्रेष्ठ सीमांत और पटना सीमांत के अंतर्गत आने वाली उनतीसवीं वाहिनी गया बिहार को सर्वश्रेष्ठ प्रचालन बटालियन का पुरस्कार मिला है। ये पीटी के लिए याद रखिएगा, बाकी इसमें मेंस उसका इसका कोई स्कोप नहीं बनता है। बाकी जो है अब आते हैं मॉडल आंसर डिस्कस कर लेते हैं। अगर इसमें मेंस का अगर क्वेश्चन पूछ ले कि जो आज जो पेपर कटिंग में आया है कि बिहार मंडल की सॉरी विधानमंडल की भूमिका को पहचान करते हुए बिहार में कामकाज में अक्षमता के परिणामों की चर्चा करें। साथ ही विधानमंडल के कामकाज में सुधार के लिए कुछ उपाय बताइए। तो चूँकि बिहार में दो द्विसदनीय विधानमंडल है, एक तो विधानसभा विधान परिषद भी है, तो यहाँ आप इसको भूमिका में सिंपल लिखेंगे, भारत में संसद और विधानमंडल को लोकतंत्र का मंदिर कहा जाता है। विधानमंडल लोकतंत्र के प्रतिनिधि निकाय के रूप में राज्य में केंद्र भूमिका निभाता है, जो न केवल सरकार के क्रियाकलाप पर नियंत्रण संतुलन बनाए रखता है, बल्कि जनता की आकांक्षाओं का भी प्रतिनिधित्व करती है। अब थोड़ा बिहार विधानमंडल का क्या है, आपका फंड रचना दिखा दीजिए, आर्टिकल लिख दीजिए, विधानसभा एक सौ सत्तर में गठन होता है, विधान परिषद गठन लिख दीजिए। और पूरे देश में जो है छः ही राज्य है जहाँ पे आपका विधान परिषद अभी है, उसमें बिहार भी आपका एक है। इसका मेनली कार्य क्या है, कार्य है कि आपका कार्यपालिका पर कंट्रोल करती है, विधि निर्माण करती है, वित्त पर कंट्रोल रखती है, बहस का केंद्र है, इसका कुछ संवैधानिक कार्य है, निर्वाचन का भी कुछ कार्य राष्ट्रपति के चुनाव में जो ये वोटिंग करते हैं विधानसभा के मेंबर लोग, ये आप इसका कार्य अपना लिख सकते हैं डिटेल में। फिर जो है अब अगर हाल फिलहाल देखिए कितना काम कम हुआ, इसको भी जिक्र कर दीजिए कि बिहार जो सोलहवीं जो अभी सत्रहवीं विधानसभा चल रहा है बिहार में, तो सोलहवीं विधानसभा में औसत फोर्टी परसेंट कम काम हुआ है, ठीक ना। कई विधेयक जल्दबाजी में पारित हुए हैं, एमएलसी और जो एमएलए की उपस्थिति बहुत ही कम रहती है, शोरगुल, धरना प्रदर्शन और लोकतांत्रिक व्यवहार काफ़ी बढ़ गया। जैसे कि अभी आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, जो माइक तोड़ने का या गाली गलौज का भी जिक्र कर सकते हैं। बजट पर चर्चा कम होता है और सब भाषा का प्रयोग होता है, ये सब कहीं ना कहीं लोग कर रहे हैं। अब इसका परिणाम ये हो रहा है कि विधानमंडल की जवाबदेही में कमी हो रही है। जब वही लोग जवाबदेह नहीं है तो फिर दिक्कत है ना पूरे देश राज्य के लिए। न्यायपालिका बोझ बढ़ता है, जैसे कि अभी आपको बताया है कि सुप्रीम कोर्ट ने दिशा निर्देश दिया था, कहीं ना कहीं अगर ये सब घटनाएं लोग नहीं करेंगे तो न्यायपालिका अपना कुछ और अपना काम करेगी, अपना काम छोड़ के इन लोग को कह रही कि भाई ये करो वो करो। बाकी कहीं ना कहीं शक्ति संतुलन गड़बड़ा रहा है, क्योंकि देखिए विधायिका का अलग काम है, कार्यपालिका का अलग काम है, न्यायपालिका का अलग काम है। तो अब ये है कि अगर विधायिका अपना काम नहीं करेगी तो अब न्यायपालिका का तो न्यायिक सक्रिय होना ही पड़ेगा। तो अब इसलिए यहाँ से क्वेश्चन बनता है न्यायिक सक्रियता का भी, ठीक है, इसको ध्यान रखें। बाकी जो है ना अगला इसी में कि कहीं ना कहीं इससे समावेशी विकास का अभाव हो जाता है। पिछले दस वर्षों में विधानसभा और विधान परिषद में औसतन पच्चीस प्रतिशत कम का, काम हुआ है, ट्वेंटी फाइव परसेंट कम काम हुआ है, बता सकते देखिए कितना मतलब गलत चीज़ है ये। जनता के बेसिक मुद्दों पर बहस नहीं हो रहा है, इन लोग नहीं कर रहे, कहाँ कर रहे हैं, माइक तोड़ने में क्या जनता के बहस के मुद्दे करेंगे लोग। बाकी सुधार के उपाय बता सकते हैं कि भाई बैठकों की संख्या निश्चित कीजिए, विधानसभा में एक सौ बीस दिन कीजिए, विधान परिषद में सौ दिन कम से कम कीजिए। फिर क्षतिपूर्ति जिस दिन हो, मतलब जिस दिन ये लोग शोरगुल करे, टाइम बढ़ा के उसको पूरा उनका काम करना ही चाहिए। जैसे कि हम लोग ने होमवर्क विद्यार्थी लोग करता है कि नहीं, होमवर्क करके ही आना चाहिए, रात जब तक जग कर क्यों ना करो। फिर तो इन लोग को भी करना नहीं, जब तक उनका काम पूरा ना हो जाए आप लोग मतलब कि विधान परिषद बंद मत कीजिए, सभा बंद मत कीजिए, चलते रहने दीजिए, ऐसा कुछ होना चाहिए प्रावधान। M L A M L C को ट्रेनिंग दिया जाए, अभी जैसा कि मैं आपको आर्टिकल पर सुनाया, इन लोग को ट्रेनिंग बहुत मस्ट है देना, ठीक है ना, और तकनीकी ज्ञान इन लोग को दिया जाए, कैसे की चीज़ चीज़ किया जाए। समिति परामर्श बनना चाहिए, ठीक ना, कि समिति कमेटी गठन हो कि क्या क्या किसका क्या काम हो। नियमित निगरानी होना बहुत ज़रूरी इन लोग के लिए, क्या करते हैं नहीं करते हैं। फिर उत्तरदायी विपक्ष, विपक्ष को यहाँ अच्छी भूमिका निभानी पड़ेगी, बिना अच्छे विपक्ष का लोकतंत्र चलना भी थोड़ा सा मुश्किल है। और एक जो पब्लिक रिएक्शन, भाई जनता के, जनता क्या इसका सोचती है, ये भी जनता का ओपिनियन लेके इन विधानसभा और विधान परिषद के मेंबर को बाकायदा सुनाए, एक जनता आपके बारे में ये बोल रही है, तभी लोग क्या है सुधरेंगे अच्छे से। बाकी जो है निष्कर्ष है, एक सामाजिक लोकतंत्र और विकसित बिहार के लिए थ्री डी मतलब वही डिबेट, डिस्कशन, डिलिब्रेशन होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी जो लोकतंत्र बेहतर हो सकता है या राज्य विकसित हो सकता है। ऐसा करके आप आंसर को क्या कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आप इसको देख लीजिए एक बार, ठीक ना, और इसको लिखने का कोशिश कीजिए। बाकी और जितना भी मॉडल आंसर है मैं पर डे के बेसिस पे मैं शामिल करते रहूँगा, ठीक ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.